हेलो गाइस तो मैं हूँ पिंकी बालीवाल और आज हम पढ़ने वाले हैं एनिमल गिंडम ठीक है तो शुरू करते हैं हम एनिमल गिंडम के अंदर क्या-क्या देखेंगे देखो एनिमल गिंडम के अंदर बहुत सारे हमारे पास में आनिमल जाएंगे लेकिन उन एनिमल्स को पढ़ने से पहले हमें उनके लिन कुछ की वर्ड यूज किया जाती है उनका पता होना चाहिए ताकि उन्हें पढ़ना हमारे लिए हो जाए आसान तो देखो हमारे पास सबसे पहले शुनू करते हैं एनिमल गिंडम के अंदर डिवलाप्मेंट कोई भी और्गनिजम आपक जैसे कि सबसे पहले बनता है जाइगोट अब हमें पता है कि जाइगोट कैसे बनता है जब आपके पास में मेल एंड फीमेल गैमिट के फ्यूज करते हैं तो वो क्या बनाते हैं आपके पास में जाइगोट बनाते हैं ठीक है तो आपके पास मेल फीमेल गैमिट के तो एक तरीके से क्या है जाइगोर से वो एज बना होगा और एज से क्या निकलेगी फिर बाद में कोई बर्ड निकलेगा तो ठीक इसी तरीके से जाइगोर से डिबलक्ट हुआ अगर आपका यंग बन्स एड अड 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 तो उस केस कम बोते हैं डारेक्ट डिबलक्मेंट क्या होगी आपकी डारेक्ट डिबलक्मेंट होगी वह जाइगोर से सीदा का सीदा अड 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 बन गया जैसे हम हो अगर कि बाग दरें, तो हम हम यूमिंग लांग का अगवा को पह संद लूदी हो वी देखो अब बेभी ने बर्थ लिया तो वो सिदा न सिदा हम जैसा बन जाएगा ना ऐसा तो है नहीं कि पहले उसके लार्वा की स्टेज आएगी ऐसे स्टेज आएगी नहीं आती लार्वा की सेज इंडर आगे हो गया कहला आखे उन्मों वी इन डारेक्ट निए इसा सबाइने से नहीं होता है कि मुर्य मैं तो होता होगा ठीक है तो अब देखो जो जाइगोर्ट है जाइगोर्ट क्या है बन सैज की सेज है आपके पास में क्यों दो साइगोर्ट कैसा होता है डिपलोर होता है उसको भी छोड़ो जाइगोर्ट होता है हमारे पास में जाइगोर्ट बड़ा होकर बनता है मोरूला ठीक है जब डिव लप्रेंट होती है तो वह बना देता है गैस्टूला इस गैस अधर बोलते हैं और पूरे और ऑर्गनगों गोजाएंगे उससे पुड़ा का भी फर्म हो जबता है तो ठीक है, तो ठीक, ऐसे ही इनके अंदर होता है, यानि जर्मल फोर्म में, कि जाइगोट वड़ा होकर बनता है मुरूला, मुरूला से बनता है बलास्टूला, और बलास्टूला से क्या बनता है आपका, गेस्टूला, ठीक है, अपने पास में, यानि ये क्या है, जाइगो अगर इस गेस्टुला से दो जर्म लेयर बने और उससे पूरी पूरी बोडी फोर्म होए तो वो कहलाते हैं डिपलोप्लास्थीक और जिनके अदर दो जर्म लेयर होती है डिपलोप्लास्थीक और जिनके आदर आप पढ़ोगे पॉरीफेरा, सिलन्टरेट्स, एंड अब यह है क्या polyfera sylentry to tinofora तो जो हमारे पास में animal kingdom है इसको हमने दो पार्ट के अंदर divide कर रखा है cordates and non-cordates के अंदर जिन organism के अंदर notochord present होती है वो कहलाते है cotocordate और जिन के अंदर नहीं present होती है वो कहलाते है notochord अब non-cordate so non-cordate organization के अंदर भी बहुत सारे animals आते हैं cordate के अंदर भी बहुत सारे animals आते हैं so जो non-cordate होते हैं उसके अंदर आपके पास में यह 9 categories आती है जिसके अंदर non-cordates के अंदर हम पढ़ते हैं pori phara, sylentrates, platy helminthus, ascal helminthus, analida, orthopoda, mollusca, echinodermata and hemicordata यही हमें animal kingdom के अंदर आगे जिसे pori phara क्या है phylum का नाम है तो इसके अंदर हम पढ़ेंगे कि pori phara phylum के अंदर जो organism होते हैं उनके क्या-क्या features होते हैं इनके उपर पूरी एक-ए class हो गी हमारी non-cordate organism के अंदर जो आपके पास नहीं आते हैं इनके क्या-क्या features होते हैं आपके पास जैसे pori phara क्या है आपके पास अलग-लग phylum है वर इन phylum के अंदर अलग-लग organism आते हैं यू मात लो एक जैसे pori phara है ही पूरी पूरी एक family है वो इस family से हमारी family होती है वो इस family के हरे एक member के बारे में हमें पढ़ना होता है सारे members के बारे पढ़ना possible नहीं है तो हम general features पढ़ते हैं ठीक है तो ऐसे ही जो pori phara औ जो sylund rate होते है तीनो phara आप confused होगे पिलो फ्लोरा इन में से ही एक का दूर का common name है वो बार में देखेंगे ठीक है तो pori phara and sylund ratea अगर यह germ layer आपकी तीन germ layers में divide हो ectoderm, endoderm and mesoderm के अंदर तो वो organism केह लाते हैं triploblastik so platyhelminthus से लेकर members तक सबसके सब क्या होते हैं आपके पास में triploblastik यहां पर मैरे pori phara selical hemicodata तो लिखा हुआ है इसके आगे जो होते हैं वो organism core data के अंदर आते हैं और core data के अंदर फिरम आगे पड़ते हैं इनका एक flow chart में इससे पहले वाली एक video के अंदर करा चुकी हूँ आप वहां से देखना वहां से clear हो जाएगा ओपर पपर यहां उल्हूंग हमें ओब इस चीज हमारे पास में होगी गेस्टोफोंट यहां पर हमने क्या देखा डारेक्ट अगर जो यह ब्लास्टोपोर है यह बना दे किसी और्गनिजम का माउथ तो वो कहलाते हैं प्रोस्टोस्टोमस आपके पास में वो क्या कहलाएंगे प्रोटोस्टोमस आपके पास में कहलाएंगे अगर जो यह ब्लास्टोपोर है यह बना दे माउथ और अगर इस ब्लास्ट प्रोटोपोर बनाए एमिनस वो तो भी तुरोस्टोमस जिनके अंदर बनाए पाउत वो होते हैं प्रोटोस्टोमस ठीक है अब हमने क्या कर रखा है हम यह देखेंगे हमने लेवल ऑफ और जानी जो हमने आपर और और बनाते उनके अंदर होता है जो आपका और नाइजेशन होता है होता है सब्सक्राइण भी बनारे हो इसको भूँते हैं को हमने को यह दिए जाThen के और चिसे पूंचे और उर्गन लेवल जया तो वो hub कासे प्लेटी हल से छुडू करकर जितने भी आगे हैं आगे हैं आगी प्लेटी हल मेंदा शी demand यह उद्यासा कासर्टॉ जो सिंयूंद्रेटर की बो ID की तरफ मिलते हैं और पॉरिफेरा इंदर बॉर शरब righteousça जोड़ा होट हमारे पास यहां से फियर हो गया होगा होगा फोई एकिस चीज को और क्या बोलते हैं इस सारी की सारी टरंज आगे दुबारे से विंग्स होगी हमारे पास में ठीक है तो अब इसके हम नेक्स पार्ट के अंदर मिलेंगे